Hello students, good morning. आज इस वीडियो में हम कंप्यूटर के पार्ट तीन के अभ्यास प्रश्न सॉल्व करेंगे। पहला प्रश्न दिया हुआ है बच्चों, सही विकल्प चुनिए। इसमें हमें तीन ऑप्शन दिए गए हैं, जो हमारा सही होगा उसके आगे हम सही का चिन्ह लगा देंगे। पहला प्रश्न है का नंबर पर, सॉफ्टवेयर को कितने भागों में विभाजित किया जा सकता है? पहला ऑप्शन है दो, दूसरा है तीन और तीसरा है चार। तो सॉफ्टवेयर को कितने भागों में विभाजित कर सकते हैं बच्चों? दो भागों में, ठीक है। तो जो पहले नंबर का ऑप्शन है वो सही हो जाएगा, उसके आगे हम राइट का निशान लगा देंगे। अगला प्रश्न है खा नंबर पर, कंप्यूटर को अपना कार्य करने के लिए कितने घटकों की आवश्यकता होती है? दो, तीन या चार? तो कंप्यूटर को अपना कार्य करने के लिए तीन घटकों की आवश्यकता होती है। दूसरे नंबर का ऑप्शन है वो सही हो जाएगा, उसके आगे हम राइट का निशान लगाएंगे। अगला है प्रश्न नंबर का, सामान्यतः कंप्यूटर को कितने वर्गों में विभाजित किया जा सकता है? तीन, चार या पाँच? तो कंप्यूटर को कितने वर्गों में विभाजित किया जा सकता है बच्चों? पाँच, ठीक है। तो जो तीसरे नंबर का ऑप्शन है वो सही हो जाएगा, उसके आगे हम राइट का निशान लगा देंगे। आगे दिया हुआ है प्रश्न नंबर दो, निम्नलिखित रिक्त स्थानों की पूर्ति दिए गए शब्दों से कीजिए। तो पहला है का नंबर पर हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर के कारण ही काम करते हैं। हार्डवेयर किसके कारण काम करते हैं बच्चों? सॉफ्टवेयर के। तो पहले खाली स्थान में हम क्या लिख देंगे? सॉफ्टवेयर। अगला है खा नंबर पर, बिना सिस्टम सॉफ्टवेयर के कंप्यूटर काम नहीं कर सकता। तो दूसरे खाली स्थान में क्या आ जाएगा बच्चों? सिस्टम, ठीक है। आगे है अगला ग नंबर पर, कंप्यूटर के सभी भौतिक भागों को हार्डवेयर कहा जाता है। तो कंप्यूटर के सभी भौतिक भागों को क्या कहते हैं? हार्डवेयर। अगला है घ नंबर पर, डिवाइसेस अकेले कंप्यूटर को नहीं चला सकते। चौथे नंबर के खाली स्थान में क्या आ जाएगा बच्चों? कंप्यूटर। डिवाइसेस अकेले कंप्यूटर को नहीं चला सकते हैं। आगे है अड़ा नंबर पर, यदि हार्डवेयर शरीर है तो सॉफ्टवेयर कंप्यूटर का दिमाग है। हार्डवेयर शरीर है तो सॉफ्टवेयर क्या है बच्चों? कंप्यूटर का दिमाग, ठीक है। आगे दिया हुआ है प्रश्न नंबर तीन, सही के सामने सही का और गलत के सामने गलत का चिन्ह लगाइए। इसमें पहला प्रश्न है का नंबर पर, कंप्यूटर से संबंधित व्यक्ति को ह्यूमन वेयर कहते हैं। तो बच्चों ये सही है, इसके आगे हम राइट का निशान लगा देंगे। अगला है खा नंबर पर, कंप्यूटर के रखरखाव का ध्यान रखने वाले हार्डवेयर हार्डवेयर इंजीनियर कहलाते हैं। तो ये भी सही है बच्चों, इसके आगे भी हम राइट का निशान लगाएंगे। अगला है गा नंबर पर, कंप्यूटर को चलाने के लिए किसी कोड अथवा निर्देश की ज़रूरत नहीं होती। तो ये गलत है बच्चों, इसके आगे हम क्रॉस का चिन्ह लगाएंगे। अगला है घ नंबर पर, कंप्यूटर के बाहरी आवरण को स्किनवेयर कहा जाता है। तो ये सही है बच्चों, इसके आगे भी हम राइट का निशान लगाएंगे। अगला है सभी इनपुट इनपुट आउटपुट स्टोरेज एवं प्रोसेसिंग डिवाइस हार्डवेयर हैं। तो ये भी सही है बच्चों, इसके आगे भी हम राइट का निशान लगाएंगे। आगे है प्रश्न नंबर चार, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो इसके लिए हम अगले पेज पर चलते हैं। पहला प्रश्न है, सिस्टम सॉफ्टवेयर को संक्षेप में सौ उदाहरण लिखिए, मीन्स उदाहरण सहित लिखना। इसका उत्तर होगा बच्चों, कंप्यूटर से कार्य करवाने के लिए सिस्टम सॉफ्टवेयर जरूरी है। ऑपरेटिंग सिस्टम जैसे M S DOS, Windows, Unix सभी सिस्टम सॉफ्टवेयर हैं। ठीक है बच्चों, तो सिस्टम सॉफ्टवेयर क्या होते हैं? कंप्यूटर से कार्य करवाने के लिए सिस्टम सॉफ्टवेयर ज़रूरी हैं। और ये कौन-कौन से होते हैं? ऑपरेटिंग सिस्टम जैसे M S DOS, Windows, Unix सभी ऑपरेटिंग सॉरी बच्चों सभी सिस्टम सॉफ्टवेयर हैं। अगला है प्रश्न नंबर दो, टूल सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन टूल भी क्यों कहा जाता है? टूल सॉफ्टवेयर को एप्लीकेशन टूल भी क्यों कहा जाता है? इसका उत्तर होगा, टूल सॉफ्टवेयर जो एप्लीकेशन टूल्स भी कहलाते हैं वे सॉफ्टवेयर हैं जो हमारे लिए कुछ विशेष कार्य करने में मददगार होते हैं। इनके द्वारा आप अपने कंप्यूटर पर रेखांकन करने, लिखने, संगीत सुनने आदि कार्य कर सकते हैं। तो टूल सॉफ्टवेयर पे क्या-क्या कर सकते हैं बच्चों? अपने कंप्यूटर पर रेखांकन करने, लिखने, खेलने, संगीत सुनने आदि कार्य कर सकते हैं। इसलिए टूल सॉफ्टवेयर को एप्लीकेशन टूल भी कहा जाता है। आगे है प्रश्न नंबर तीन, कंप्यूटर के एक विभाग कम होने से क्या होगा? उदाहरण सहित समझाइए। तो इसका उत्तर होगा बच्चों, कंप्यूटर के एक विभाग कम होने से कंप्यूटर मेज पर रखे एक बेकार बक्से के अतिरिक्त कुछ भी नहीं है। तो बच्चों अगर हम कंप्यूटर का कोई सा भाग निकाल दें, सीपीयू निकाल दें, माउस निकाल दें या कीबोर्ड निकाल दें या कुछ भी, तो ये किस तरह से हो जाएगा? एक मेज पर रखे हुए बेकार बक्से की तरह। ठीक है, अगला है प्रश्न नंबर चार, हार्डवेयर किन्हें कहते हैं, सुधारण समझाइए। तो इसका उत्तर होगा बच्चों, कंप्यूटर के सभी भौतिक हिस्से, चाहे वे कंप्यूटर के बाहर हों अथवा भीतर, हार्डवेयर कहे जाते हैं। जैसे मॉनिटर, कीबोर्ड, माउस, सीपीयू, प्रिंटर आदि। तो हार्डवेयर क्या होते हैं बच्चों? जिनको हम देख सकते हैं, छू सकते हैं, ठीक है, वो सभी हार्डवेयर होते हैं। जिनमें क्या क्या आ जाता है? Monitor, keyboard, mouse, CPU, printer. अगला है प्रश्न नंबर पाँच, सॉफ्टवेयर से आप क्या समझते हैं? उदाहरण भी लिखिए। तो इसका उत्तर होगा बच्चों, सॉफ्टवेयर के बिना हार्डवेयर कोई कार्य नहीं कर सकता। यह हार्डवेयर को निर्देश देकर बताता है कि क्या करना है। ये निर्देश आपके विचारों की तरह भी हो, विचारों की तरह ही होते हैं, आप उनको देख और छू नहीं सकते। तो सॉफ्टवेयर क्या होते हैं बच्चों? ये हार्डवेयर को निर्देश देते हैं, ठीक है, क्या कार्य करना है, क्या नहीं करना है, और हम सॉफ्टवेयर को क्या नहीं कर सकते, देख नहीं सकते और उनको छू नहीं सकते। इसमें उदाहरण है M S DOS, window, Unix, Unix आदि। ठीक है बच्चों, तो ये हमारा जो पार्ट तीन था वो पूरा कंप्लीट होता है। अगली वीडियो में हम अगले पार्ट के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।